आज देखेंगे कैसे हम एक्सेल में एक hospital के डाटा को मेंटेन करें। जैसे हम बनाएं Patient Billingstatement, हम डाटा टाइप कर चुके हैं, पेशेंट नेम, वार्ड टाइप, जैसे children, normal, C C U और भी वार्ड टाइप हो सकती है। तो इसके हम एग्जाम्पल तौर के डाटा लिया है, तो देखेंगे इसे कैसे मेंटेन करें। और C C U is a critical care unit provide specialised round the clock care by patient serious. उसके बाद देखेंगे एडमिशन डेट कब हुआ, कब डिस्चार्ज डेट है और stay of patient, number of day, और निकालेंगे ward charges according to formula equal if bracket शुरू। तो हम क्राइटेरिया सेलेक्ट करेंगे जैसे ward type, ward type equal to है चिल्ड्रन। यदि हमारी ward type equal to children है तो single comma the number of day, number of day है एफ कॉलम फोर रो, तो इसके लिए इसका पाथ हुआ F four, F four multiply multiply hundred. तो एक और कंडीशन डालेंगे क्योंकि हमने चिल्ड्रन तो फाइंड की वैल्यू ले ली और उसके बाद नॉर्मल वैल्यू निकालेंगे। If bracket शुरू ward type equal to normal comma the number of day multiply two hundred. तो इसी तरह हम लास्ट वैल्यू फाइंड कर लेंगे। जैसे हमने ये वैल्यू फाइंड की इसी तरह लास्ट वैल्यू फाइंड करेंगे, इसे ड्रैग करेंगे तो ऐसे सभी की चार्जेस आ जाएंगे। उसके बाद डॉक्टर फीस कितनी रखनी है, जैसे हंड्रेड, तो इसे कॉपी कर देंगे। उसके बाद मेडिसिन एक्सपेंसेस और क्या कितना खर्चा है वो भी निकालेंगे। जितना जैसे वार्ड के टाइप है, जैसे मरीज के टाइप है, उसी तरह हम वैल्यू बना सकते हैं। जैसे जैसे हमने पहले मेथड बनाया था उसी तरह यदि ward type equal to children है तो कितने एक्सपेंसेस, जैसे हमने पहले फार्मूला बनाया था ऐसे ही हम ये भी फार्मूला बना लेंगे। निकालेंगे टोटल हम इक्वल सम ब्रैकेट शुरू, जिसमें हम वार्ड चार्जेस को भी प्लस करेंगे और डॉक्टर फीस को भी और मेडिकल एक्सपेंस सभी को हम ऐड कर लेंगे, तो ये एक मरीज़ का टोटल अमाउंट निकल जाता है।
आगे देखेंगे पेशेंट बिल। जैसे हमने ये बटन तैयार किया है, इसमें क्लिक करते हैं तो और डिटेल जानकारी निकलती है और इसी तरह बटन से हम बैक भी आ सकते हैं। अब देखेंगे इसे हम कैसे क्रिएट करें। जैसे ये पेशेंट बिल है, इसमें हम सिलेक्ट करके और इसके राइट क्लिक करेंगे हाइपरलिंक और हम लगाएंगे जैसे प्लेस the this document. इसमें किसकी कितनी शीट को लगाना चाहते हैं, जो हमारी सेकंड शीट है और पेशेंट रिकॉर्ड, इसे से लगा देंगे। इसी तरह बैक को भी हाइपरलिंक ऑन करेंगे, इसको फर्स्ट वाली शीट से लगा देंगे एक दूसरे के साथ हाइपरलिंक। तो ऐसे ये हाइपरलिंक क्रिएट हो जाता है। Thank for watching.